नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jssc CGL को लेकर जेएसएससी ऑफिस के समक्ष अभ्यर्थियों का हंगामा। जेएसएससी द्वारा आयोजित सीजीएल की परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए अभ्यर्थियों ने नामकुम स्थित जेएसएससी कार्यालय के समक्ष जमकर हंगामा किया है। बता दें, हंगामे की आशंका को देखते हुए 100 मीटर की परिधि में निषेधाज्ञा भी जारी कर दी गई थी। भारी संख्या में पुलिस मौजूद हो गई। आयोग के सचिव को प्रतिनिधिमंडल ने पेपर लीक और गड़बड़ी से जुड़े साक्ष्य सौंपे। सचिव ने उन्हें जांच के बाद कार्रवाई का भी आश्वासन दिया है। बता दें, अभ्यर्थियों ने आयोग के अध्यक्ष एवं राज्य सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए जमकर हंगामा किया। वे अध्यक्ष से मिलकर पेपर लीक का सबूत देने एवं सीजीएल परीक्षा रद्द करने की मांग कर रहे थे। निषेधाज्ञा के बावजूद अभ्यर्थी बार बार आयोग के मुख्य गेट पर जुट रहे थे, जिन्हें उपस्थित अधिकारी समझाकर पीछे करने में लगे थे। अभ्यर्थियों ने कहा है कि पेपर लीक का उनके पास साक्ष्य है। 36 घंटे के अंदर आयोग ठोस फैसला नहीं लेता है तो सभी न्यायालय का सहारा भी लेंगे। सभी जिला एवं प्रखंड मुख्यालयों पर आंदोलन करने को बाध्य होंगे। बता दें, पुलिस ने अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल को सचिव से वार्ता कराने की पहल की, जिस पर सभी मीडिया कर्मियों के साथ वार्ता पर वे अड़े रहे। काफी समझाने के बाद वो माने। इस दौरान कई बार अभ्यर्थियों एवं पुलिस के बीच धक्का मुक्की भी हुई है। सचिव से मिलकर आए अभ्यर्थियों ने बताया है कि आयोग को पेन ड्राइव, सीडी एवं रिपीट किया हुआ प्रश्न पत्र सबूत के तौर पर देकर परीक्षा रद्द करने की मांग की गई है। सचिव ने दिए गए सबूतों की जांच करने और सोमवार को आयोग की बैठक पर निष्कर्ष निकालने का आश्वासन दिया है। Jharkhand के किसानों का कृषि लोन माफ, पौने दो लाख किसानों को सौगात। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गुरुवार को पौने दो लाख से अधिक किसानों को बड़ी सौगात दी है। उन्होंने 400 करोड़ से अधिक का कृषि लोन माफ कर दिया है। बता दें, राजधानी रांची के प्रभात तारा मैदान में आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने डीबीटी के जरिए राशि का हस्तांतरण किया। झारखंड के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग की ओर से गुरुवार को धुरुआ के प्रभात तारा मैदान में झारखंड कृषि ऋण माफी योजना कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। cm Hemant Soren ने 400 करोड़ से अधिक की कृषि ऋण की राशि हस्तांतरित की है, जिसमें एक लाख छिहत्तर हजार नौ सौ सतहत्तर किसानों के चार सौ करोड़ छियासठ लाख रुपए के ऋण आयदगी राशि को उन्होंने डीबीटी के जरिए हस्तांतरित कर दिया। दो लाख तक के कृषि लोन को कृषि ऋण माफी योजना के तहत माफ कर किसानों को Hemant Soren सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। उत्पाद सिपाही दौड़ में जान गंवाने वालों के परिवारों को चार चार लाख का मुआवजा। उत्पाद सिपाही बहाली की शारीरिक परीक्षा के क्रम में तबीयत बिगड़ने के बाद जान गंवाने वाले अभ्यर्थी के परिवारों को चार चार लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बुधवार को इस प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। उन्होंने इस संबंध में पूर्व में घोषणा भी की थी। बता दें कि अगस्त में शुरू हुई सिपाही बहाली दौड़ के दौरान राज्य में कुल सत्रह युवकों को अब तक मौत हो चुकी है। वहीं अभी भी कई बीमार होकर इलाजरत हैं। अभ्यर्थियों की लगातार मौत की घटनाओं को देखते हुए मुख्यमंत्री ने संज्ञान में लिया था और थोड़े समय के लिए शारीरिक दक्षता प्रक्रिया को स्थगित भी करने का निर्देश दिया था।
राजनाथ सिंह ने भ्रष्टाचार पर हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर बरसे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि झारखंड में व्यवस्था परिवर्तन की जरूरत है। आगामी विधानसभा चुनाव में बीजेपी की सरकार बनाए। चंपई सोरेन ने क्या अपराध किया था कि उन्होंने मुख्यमंत्री के पद से हटाया गया? यहाँ के सत्ताधारी दलों में लोक लाच नहीं है। cm Hemant Soren बालू से तेल निकालने में माहिर हैं। भ्रष्टाचार के आरोप में यहाँ के मुख्यमंत्री और मंत्री जेल जाते हैं और बाहर निकलने पर सीना तान कर घूमते रहते हैं। मुख्यमंत्री पर उन्होंने तीखे वार किए हैं। परिवर्तन यात्रा को लेकर वे गुरुवार को धनबाद पहुँचे थे और गोल्फ ग्राउंड में परिवर्तन सभा को संबोधित कर रहे थे। मौके पर केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी, बाबूलाल मरांडी, सांसद ढुल्लू महतो, विधायक राज सिन्हा भी मौजूद थे। गिरिडीह में एक लाख के इनामी नक्सली लक्ष्मण हथियार के साथ गिरफ्तार। गिरिडीह जिला पुलिस और सीआरपीएफ की संयुक्त कार्रवाई में एक लाख रुपए का इनामी नक्सली लक्ष्मण राय उर्फ रामेश्वर राय उर्फ रमी को अरेस्ट कर लिया गया है। पकड़े गए नक्सली लक्ष्मण राय के निशानदेही पर बड़ी मात्रा में हथियार समेत कई सामान भी जब्त किया गया है। बता दें, मामले में एसपी डॉक्टर विमल कुमार ने प्रेस वार्ता कर बताया है कि गुप्त सूचना मिली थी कि प्रतिबंधित भाकपा माओवादी संगठन के एक लाख रुपए के इनामी नक्सली लक्ष्मण राय पीराटांड थाना क्षेत्र के लेठवा गांव में आया हुआ है। इसका वहां पर संगठन का मीटिंग कर शहीद सप्ताह के दौरान दहशत फैलाने, लेवी वसूलने, लोक शांति भंग करने, सरकारी विकास कार्यों को अवरोध करने तथा विध्वंसक कार्रवाई करने की योजना बनाया जा रहा है। इसी सूचना के बाद गिरिडीह पुलिस कप्तान डॉक्टर विमल कुमार के द्वारा त्वरित कार्रवाई करने हेतु विशेष टीम का गठन किया गया। पलामू में पाँच माह से नहीं मिला सरकारी राशन, लाभुक पहुँचे अनुमंडल कार्यालय। पलामू के नवा बाजार व पंडवा प्रखंड क्षेत्र के सरकारी राशन कार्ड लाभुकों को विगत पाँच माह से अनाज नहीं मिल रहा है। वहीं राशन नहीं मिलने के कारण लाभुक परेशान हैं। राशन दिलाने की गुहार को लेकर नवा बाजार प्रखंड क्षेत्र के इटको गांव के लाभुक सदर अनुमंडल कार्यालय पहुँचे हैं। लगभग तीन दर्जन की संख्या में पहुँचे लाभुकों के एक प्रतिनिधिमंडल ने सदर एसडीओ सुलोचन मीना से मुलाकात की। लाभुकों ने बताया है कि हम सभी को मार्च माह से ही राशन नहीं मिला है। वहीं दो माह का अंगूठा लगवाने के बाद भी डीलर ने अब तक राशन नहीं दिया। पूछने पर लाभुकों ने बताया है कि हम सभी इटको गांव के लक्ष्मी स्वयं सहायता समूह के लाभुक हैं। झारखंड में दुर्गा पूजा महोत्सव को लेकर मुख्य सचिव व डीजीपी करेंगे बैठक। झारखंड में दुर्गा पूजा महोत्सव को लेकर मुख्य सचिव और डीजीपी विधि व्यवस्था को लेकर समीक्षा बैठक करेंगे। यह समीक्षा बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शुक्रवार की सुबह साढ़े दस बजे से की जाएगी, जिसमें एडीजी अभियान, प्रमंडलीय आयुक्त और डीआईजी के अलावा सभी जिले के एसपी और डीसी भी शामिल होंगे। गौरतलब है कि तीन अक्टूबर से राज्य भर में दुर्गा पूजा महोत्सव का आयोजन बड़े पैमाने पर होगा। इस दौरान विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न नहीं हो, इसको लेकर यह समीक्षा बैठक आयोजित की जा रही है।
किसानों का ऋण माफ कर बोले सीएम हेमंत, किसी से डरने वाले नहीं। राजधानी के धुरवा स्थित प्रभात तारा मैदान में किसान सम्मान योजना का आयोजन हुआ, जिसमें हेमंत सरकार ने दो लाख तक कृषि ऋण माफी योजना के तहत एक लाख छिहत्तर हजार नौ सौ सतहत्तर किसानों का चार सौ करोड़ रुपए का ऋण माफ कर दिया है। योजना के तहत चार सौ पॉइंट छः जीरो करोड़ की राशि का मुख्यमंत्री Hemant Soren डीबीटी के माध्यम से हस्तांतरित किया। मौके पर मुख्यमंत्री ने Jharkhand के दूध उत्पादकों को दूध उत्पादन के लिए प्रति लीटर दो रुपये प्रोत्साहन राशि को बढ़ाकर पाँच रुपये प्रति लीटर करने की योजना का भी शुभारंभ किया है। वहीं फसल बीमा एक रुपये में करने वाले योजना का भी शुभारंभ किया। इससे 16 लाख किसान लाभान्वित होंगे। मौके पर वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव, कृषि मंत्री दीपिका पांडे सिंह भी मौजूद रहे। बता दें, प्रभात तारा मैदान में आयोजित कार्यक्रम में सीएम ने कहा है कि यह कार्यक्रम किसान लोन माफी नहीं, किसान सम्मान योजना है। बीजेपी पर तंज कसते हुए कहा है कि ये लोग किसानों को पूंजीपति के हाथ बेचने जा रहे थे, मगर किसान एक साल आंदोलन करके तीन कृषि कानून को वापस कराया। इनके पास एमएसपी देने का पैसा नहीं, मगर इनके पास पूंजीपतियों का लोन माफ करने का पैसा है। धनबाद के बीस हजार अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren धनबाद जिले में 30 सितंबर को प्रस्तावित Jharkhand कॉन्क्लेव में निजी क्षेत्र में करीब बीस हजार बेरोजगार अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। श्रम नियोजन एवं कौशल विभाग द्वारा होने जा रहा यह कार्यक्रम एक तरह का कौशल एवं रोजगार मेला है। मुख्यमंत्री की उपस्थिति में श्रम विभाग द्वारा कई कंपनियों के साथ एमओयू भी किया जाएगा। कॉन्क्लेव में मुख्यमंत्री सांकेतिक रूप से कुछ अभ्यर्थियों को अपने हाथों से नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री डीबीटी के माध्यम से अभ्यर्थियों के खाते में एक बड़ी राशि भी हस्तांतरित करेंगे। बता दें, रोजगार प्रोत्साहन भत्ता और परिवहन के तौर पर यह राशि 10 करोड़ से अधिक की होगी। जानकारी के मुताबिक Jharkhand कौशल विकास मिशन सोसाइटी अंतर्गत जितने भी कार्यक्रम चल रहे हैं, उसमें प्रशिक्षण के बाद मिलने वाले रोजगार का नियुक्ति पत्र बांटा जाना है। सीएम हेमंत ने हिमंत बिस्वा को लिखा पत्र। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने बुधवार को असम के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा को पत्र लिखा है। हिमंत बिस्वा शर्मा को लिखे पत्र में सोरेन ने असम में 70 लाख चाय बागान जनजाति समुदाय के सदस्यों की दुर्दशा पर गहरी चिंता व्यक्त की है। उन्होंने दावा किया है कि पूर्वोत्तर राज्य की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान देने के बावजूद Jharkhand की चाय बागान समुदाय की जनजातियां हाशिए पर हैं। Jharkhand में भारतीय जनता पार्टी के चुनाव सह प्रभारी शर्मा ने हाल ही में कई मुद्दों को लेकर सोरेन सरकार पर जोरदार हमला किया था, जिसके बाद Hemant Soren ने शर्मा को पत्र लिखकर कहा, मैं असम में चाय बागान समुदाय की जनजातियों के सामने आने वाली महत्वपूर्ण चुनौतियों से अच्छी तरह वाकिफ हूँ। उसमें से अधिकांश Jharkhand की मूल जनजातियां हैं, जिनमें संथाली, कुरुक, मुंडा, उरांव और अन्य शामिल हैं।
हेडमास्टर पद पर प्रोन्नति में सीधी भर्ती वाले शिक्षकों को मिलेगी वरीयता। Jharkhand हाई कोर्ट से मध्य विद्यालयों में ग्रेड सात हेडमास्टर के पद प्रोन्नति के मामले में सीधी भर्ती से नियुक्ति हुए शिक्षकों को बड़ी राहत मिली है। जस्टिस एस एन प्रसाद और जस्टिस ए के राय की खंडपीठ ने एकल पीठ के उस आदेश को निरस्त कर दिया है, जिसमें प्रोन्नति से ग्रेड चार में पहुँचे शिक्षकों को ग्रेड सात में प्रोन्नति देने का आदेश दिया था। एकल पीठ ने कहा था कि प्रोन्नति से ग्रेड चार में आने वाले शिक्षकों की नियुक्ति वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई है। काफ़ी समय से काम कर रहे हैं, इसलिए उनको पहले प्रोन्नति दी जा सकती है। खंडपीठ ने सरकार के उस आदेश को निरस्त कर दिया है, जिसमें भूतलक्षी प्रभाव से प्रोन्नति देने का आदेश जारी किया गया था। पशुधन मित्र संघ ने की अस्थायीकरण व मानदेय की मांग। Jharkhand राज्य पशुधन मित्र संघ जामताड़ा का एक प्रतिनिधिमंडल विस अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो, ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी व बरही विधायक उमाशंकर अकेला को दो सूत्री मांगों को लेकर मांग पत्र सौंपा है। पशुधन मित्र संघ के राज्य सचिव मोहन मंडल ने पशुधन मित्रों को अस्थायीकरण करने व न्यूनतम वेतनमान देने की मांग की गई है। कहा है कि वर्ष 2016 में तत्कालीन राज्य सरकार ने पशुधन मित्रों का ग्रामीण स्तर पर टीकाकरण एवं पशुओं की देखभाल के लिए बहाल किया था। उस समय कृषक मित्र एवं ऊर्जा मित्रों की भी बहाली हुई थी, लेकिन वह सरकार कृषक मित्र और ऊर्जा मित्रों को मानदेय दे रही थी, लेकिन हम सभी पशुधन मित्रों को मानदेय नहीं मिल रहा है। हालाँकि ग्रामीण विकास मंत्री एवं विधानसभा अध्यक्ष ने पशुधन मित्रों को आश्वासन दिया है कि सरकार के अंतिम कैबिनेट की बैठक में मानदेय देने की बात रखेंगे। पलामू में पाँच लाख के सोने के आभूषण की चोरी। पलामू जिले के छतरपुर अनुमंडल मुख्यालय के चेकनाका के समीप आरती ज्वेलर्स की दुकान से दो चोरों ने दुकानदार के सामने ही आर्म चेस्ट लॉकर से पाँच लाख रुपए के सोने के आभूषण की चोरी कर ली है। इस दौरान दुकानदार को भनक तक नहीं लगी। इसके बाद उसे पता चला। सीसीटीवी फुटेज से इसकी पुष्टि हुई है। पुलिस जांच में जुटी है। बता दें, दुकान के संचालक महेश प्रसाद सोनी ने इस मामले में बताया है कि दो व्यक्ति करीब साढ़े चार बजे दुकान में आए। एक व्यक्ति हेलमेट पहने हुए था, जबकि दूसरा व्यक्ति टोपी पहना हुआ था। उन दोनों ने उन्हें चांदी का एक लॉकेट दिखाने को कहा। इस दौरान जब उनके द्वारा तिजोरी खोलकर उसमें रखा लॉकेट निकाला जा रहा था, उसी दौरान हेलमेट पहना व्यक्ति आर्म चेस्ट में हाथ लगाकर एक छोटे से बैग में रखे सोने के आभूषण को उठाकर अपनी पैंट की जेब में रख लिया। Jharkhand सरकार ग्राम प्रधानों को उपलब्ध कराएगी बाइक। जामताड़ा के दुलाडीह नगर भवन में गुरुवार को ग्राम प्रधान सम्मान समारोह का आयोजन हुआ। इस अवसर पर जिले भर के 500 से अधिक ग्राम प्रधानों का स्वागत किया गया। बतौर मुख्य अतिथि विश्व अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो, ग्रामीण विकास मंत्री डॉक्टर इरफान अंसारी, बरही विधायक उमाशंकर अकेला, पूर्व सांसद फुरकान अंसारी ने शिरकत की है।
सभी ग्राम प्रधानों को पगड़ी पहनाकर सम्मानित किया गया। बता दें, समारोह में ग्राम प्रधानों ने अपनी समस्याओं को बीस अध्यक्ष व मंत्री के समक्ष रखी है। कहा है कि मेरी समस्याओं का शीघ्र निदान किया जाए। बीस अध्यक्ष व मंत्री ने उनकी बातों को ध्यानपूर्वक सुना और उन्हें आश्वस्त किया है कि उनकी समस्याओं का निराकरण प्राथमिकता के आधार पर किया जाएगा। बता दें कि ग्राम प्रधान और उनके सहयोगियों के समान राशि में दोगुनी बढ़ोतरी की गई है। पहले जहां ग्राम प्रधान को दो हज़ार रुपये और सहयोगियों को एक हज़ार रुपये प्रति माह समान राशि मिलती थी, उसे बढ़ाकर चार हज़ार और दो हज़ार रुपये कर दिया गया है। चंपाई सोरेन बोले, जनता का मूड परिवर्तन तय। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले के ईचागढ़ प्रखंड के टीकर गांव में भाजपा की परिवर्तन यात्रा का आयोजन किया गया। मूसलाधार बारिश के बीच पूर्व सीएम चंपाई सोरेन ने परिवर्तन सभा को संबोधित किया है। उन्होंने कहा है कि सभा में उपस्थित जनसैलाब राज्य की जनता का मूड बता रहा है। पंडाल के भीतर और बाहर छाता लेकर खड़े इन लोगों को देखकर कहा जा सकता है कि प्रदेश में परिवर्तन निश्चित है, कोई ताकत इसे रोक नहीं सकता। बता दें, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन और केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने परिवर्तन सभा में झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार को जमकर कोसा और वर्तमान झारखंड सरकार को आदिवासी विरोधी बताया है। सीईओ और राज्य पुलिस नोडल पदाधिकारी की वीसी माध्यम से बैठक। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार गुरुवार को निर्वाचन सदन में लोकसभा निर्वाचन से संबंधित मामलों एवं आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारियों से संबंधित विभिन्न विषयों पर सभी जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारियों एवं पुलिस अधीक्षकों के साथ ऑनलाइन माध्यम से समीक्षा बैठक की है। बैठक में उन्होंने कहा है कि राज्य में विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियों को पदाधिकारी मूर्त रूप देना सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा है कि विगत लोकसभा चुनाव में विभिन्न माध्यमों से आए शिकायतों को संज्ञान में रखते हुए आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारियां सुनिश्चित करें। आगामी विधानसभा चुनाव में सुरक्षा का सुदृढ़ प्रबंधन सुनिश्चित करें। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा है कि सभी बीएलओ एवं बीएलओ सुपरवाइजर से इस बात का सर्टिफिकेट अवश्य ले कि उनके क्षेत्र में मतदाता सूची में एक भी गलत विलोपन न हुआ हो। रांची में एक्सपो उत्सव 2024 का आयोजन। झारखंड के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार गुरुवार को जेसीआई रांची द्वारा मोराबादी मैदान में आयोजित एक्सपो उत्सव 2024 का उद्घाटन किया। इस अवसर पर राज्यपाल ने विभिन्न स्टॉलों का अवलोकन किया और वहां प्रदर्शित उत्पादों एवं सेवाओं की विस्तृत जानकारी ली है। राज्यपाल महोदय ने एक्सपो उत्सव 2024 के सफल आयोजन हेतु जेसीआई रांची के सभी सदस्यों को हार्दिक बधाई दी। राज्यपाल ने इस आयोजन को राज्य की आर्थिक प्रगति में सहायता बताया और कहा है कि यह मंच युवा उद्यमियों और व्यवसायियों के लिए अपनी प्रतिभा और नवाचार को प्रदर्शन करने का अवसर प्रदान करता है। उक्त अवसर पर पूर्व राज्यसभा सांसद महेश पोद्दार भी मौजूद थे।
रामगढ़ में खदान मजदूर संघ ने किया प्रदर्शन। अखिल भारतीय खदान मजदूर संघ ने रामगढ़ के बरका सयाल महाप्रबंधक कार्यालय में सत्रह सूत्री मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया। मजदूर संघ के लोगों ने अपनी मांगों से संबंधित ज्ञापन के प्रतिलिपि केंद्रीय कोल मंत्री के साथ साथ सीसीएल प्रबंधक को सौंपा है। बता दें, जिले के बरका सयाल महाप्रबंधक कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन करते हुए मजदूर संघ के प्रतिनिधियों ने कहा है कि अगर मजदूरों की मांगों को सीसीएल प्रबंधन जल्द समाधान कर नहीं मनाया गया तो सीसीएल रांची मुख्यालय के समक्ष मजदूरों द्वारा विशाल रूप से धरना प्रदर्शन किया जाएगा। लातेहार में तीन अपराधियों ने एक शख्स को मारी गोली। लातेहार के बालूमाथ थाना क्षेत्र के हेमपुर में तीन अज्ञात वर्दीधारी अपराधियों ने एक व्यक्ति को गोली मारकर हत्या कर दी है। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार राम कुमार भगत बीती रात भोजन कर आराम करने के लिए तैयार हो रहा था। इसी बीच तीन लोग घर पहुंचे और झाड़ फूंक करने के लिए उसे घर ले जाने लगे। इसका विरोध करने के बावजूद उसे घर से जबरदस्ती बाहर से लाकर गोली मारकर उसकी हत्या कर दी गई। परिवार के सदस्यों ने घटना की जानकारी देते हुए हत्याकांड में नक्सली संगठन की संलिप्तता होने को लेकर आशंका जाहिर की है। वहीं घटना की सूचना के बाद स्थानीय पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर तफसील शुरू कर दी है। रांची एसएसपी ने जिला बल के सभी प्रोन्नत पुलिसकर्मियों को लगाया बैज। राजधानी रांची में जिला बल के 140 सिपाही प्रोन्नत होकर हवलदार बन गए। इसको लेकर पुलिस लाइन में सभी प्रोन्नत पुलिसकर्मियों को बैज लगाया गया। रांची के पुलिस लाइन सभागार में एक कार्यक्रम आयोजित हुआ है। बता दें, इस मौके पर रांची के एसएसपी, सिटी एसपी खुद इन जवानों को बैज लगाकर प्रोन्नति की बधाई दी। मामले पर रांची के एसएसपी ने इन्हें भविष्य की शुभकामनाएं दी है। इस अवसर पर हवलदार बने सिपाही काफ़ी खुश नजर आ रहे थे। उन्होंने कहा है कि काफ़ी लंबी प्रतीक्षा के बाद वह हवलदार बने हैं और Jharkhand पुलिस के लिए ईमानदारी पूर्वक अपने कार्य का निर्वहन करते रहेंगे। बोकारो में मालगाड़ी के दो बोगी बेपटरी। बोकारो के तुपकाडीह रेलवे स्टेशन के पास बुधवार की रात मालगाड़ी डिरेल हो गया है। मालगाड़ी डिरेल हो जाने से कई ट्रेनों का परिचालन बाधित हुआ। सूचना मिलते ही रेलकर्मी मौके पर पहुंचकर एक लाइन को पूरी तरह से ठीक कर लिया है। बता दें, डाउन लाइन पर परिचालन शुरू हो गया है, अप लाइन का काम जारी है। बताया जा रहा है कि बोकारो के तुपकाडीह रेलवे स्टेशन के समीप पौल संख्या 410 बाई एक के नज़दीक बुधवार की रात मालगाड़ी की दो बोगी डिरेल होकर पलट गई। इसके कारण बोकारो गोमो रूट पूरी तरह से बाधित हो गई। वहीं चंद्रपुरा रेलवे स्टेशन पर वाराणसी से रांची जाने वाली वंदे भारत ट्रेन को भी रोक दी गई है। Jharkhand को 10 वर्षों में बनाएंगे विकसित राज्य, राजनाथ सिंह। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि Jharkhand की जनता यदि लगातार दो बार भाजपा की सरकार बनाए तो Jharkhand अगले 10 वर्षों में विकसित राज्य की श्रेणी में आ जाएगा।
भाजपा की परिवर्तन यात्रा में गुरुवार को धनबाद पहुँचे रक्षा मंत्री गोल्फ ग्राउंड में सभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि सभा में जुटी हजारों की भीड़ यह बता रही है कि झारखंड में परिवर्तन की बयार बह रही है। केंद्र सरकार की उपलब्धियाँ गिनाते उन्होंने कहा है कि पहले विश्व में भारत को वह सम्मान नहीं मिलता था जो आज मिल रहा है। अब भारत जब कुछ कहता है तो सारी दुनिया कान खोलकर सुनती है। 2014 में भारत धन दौलत के मामले में विश्व में दसवें स्थान पर था। 2024 में यह पाँचवें स्थान पर पहुँच गया है। मनरेगा योजनाओं की धीमी प्रगति पर नाराज हुई हजारीबाग उपायुक्त। हजारीबाग उपायुक्त नैसी सहाय की अध्यक्षता में गुरुवार को मनरेगा योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना एवं राज्य सरकार के द्वारा संचालित कल्याणकारी योजनाओं की समीक्षा बैठक की गई। बैठक में उपायुक्त एवं डीडीसी प्रेरणा दीक्षित ने संयुक्त रूप से प्रधानमंत्री आवास योजना, अंबेडकर आवास योजना, अबुआ आवास योजना, मनरेगा अंतर्गत बिरसा कूप संवर्धन योजना, डोभा आंगनबाड़ी योजना की प्रगति, बिरसा हरित ग्राम योजना, बागवानी योजना, वीर शहीद पोटो हो खेल विकसित योजना, पीढ़ी जनरेशन, जियो टैगिंग, जन्मा योजना, पंचायती राज, एबीपीएस की स्थिति के तहत संचालित योजनाओं की प्रगति समीक्षा की गई। उपायुक्त ने मनरेगा के अंतर्गत संचालित योजनाओं की प्रगति में कम प्रदर्शन करने वाले प्रखंडों पर नाराजगी जाहिर की है। वोट लूटने वालों के चक्कर में नहीं पड़े मिथिलेश ठाकुर। गढ़वा विधायक झारखंड सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता, पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने कहा है कि वोट लूटने वालों के चक्कर में नहीं पड़े, अन्यथा वे लोग वोट लूटकर जनहित की चलाई जा रही सारी योजनाओं को बंद कर देंगे। राज्य की गरीब बेटी बहनों के लिए चलाई जा रही मैया सम्मान योजना, अबुआ आवास, पचास साल के लोगों को पेंशन, छात्र छात्राओं को पढ़ने के लिए दी जा रही सहायता राशि सहित सभी योजनाओं को विकास विरोधियों की पार्टी जीतने के बाद बंद कर देगी। मंत्री श्री ठाकुर चिनिया प्रखंड के विभिन्न गाँव में आयोजित जनसंवाद कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। पीएम मोदी 2 अक्टूबर को पहुँचेंगे हजारीबाग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगामी 2 अक्टूबर को हजारीबाग आगमन को लेकर गुरुवार को भाजपा के संगठन महामंत्री करमवीर सिंह, राज्यसभा सांसद सह प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा, हजारीबाग सांसद मनीष जायसवाल, हजारीबाग के भाजपा जिला अध्यक्ष विवेकानंद सिंह सहित अन्य गणमान्य लोगों ने गुरुवार को कार्यक्रम स्थल गांधी मैदान का निरीक्षण कर जायजा लिया। इससे पहले सभी नेताओं ने झारखंड पुलिस एकेडमी के हेलीपैड और विनोबा भावे विश्वविद्यालय के ग्राउंड का भी अवलोकन किया। कार्यक्रम स्थल पर टेंट पंडाल का कार्य शुरू हो चुका है। राज्यसभा सांसद सह भाजपा प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा ने बताया कि झारखंड प्रांत के सभी छह मंडलों में भाजपा के संगठन के दृष्टि से चल रही परिवर्तन यात्रा के समापन के लिए पीएम नरेंद्र मोदी का आगमन हजारीबाग में होने जा रहा है। भाजपा के कार्यकर्ताओं के साथ राज्य की जनता के प्रिय नेता जिनके हृदय में झारखंड बसता है, जब झारखंड आते हैं तो खाली हाथ कभी नहीं आते। झारखंड के लिए हमेशा उपहारों और योजनाओं की सौगात लेकर आते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.